हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे ही होंगे। सुबह के बज रहे हैं सात, साढ़े सात और आज का मौसम देख ही रहे हैं। कोहरा है बराबर पूरा, भरपूर। देखिए, हम गांव में रहते हैं, ये गांव का वातावरण है। और जैसे कि आप मेरा ब्लॉग देखते ही हैं, ब्लॉग वीडियो देखते हैं, ब्लॉग बनाने की कोशिश कर रहे हैं। आप हमें प्यार और विश्वास बनाए रखिए कि हम आपके लिए अच्छा सा अच्छा कर सकें और बेहतर कर सकें, वीडियो अच्छे से शूट कर सकें और अच्छे से आपको और बारीकियां जो गांव की होती हैं वो दिखा सकें। और ऐसे ही वीडियो को हम धीरे धीरे शूट करें। अभी जो बोलना रहता है तो पहले कैमरा नहीं ऑन रहता तो बहुत कुछ याद रहती है, याद रहता है। उसके बाद जब कैमरा ऑन हो जाता है तो कुछ याद ही नहीं रहता, क्या बोलूँ, हड़बड़ाहट सी मच जाती है। ऐसे फ्रंट कैमरे पे बात करना मतलब थोड़ा सा अकवर्ड लगने लगता है, क्या बोलूँ, क्या ऐसा बोल दूँ जो आप लोगों को अच्छा लग जाए और आप लोग हमें पसंद करें। बट पसंद तो कर रहे हैं तभी तो आप मेरा वीडियो देखते हैं, बट कमेंट भी किया करिए। कमेंट नहीं करेंगे तो मुझे कैसे पता चलेगा आप मेरा वीडियो देखते हैं या नहीं देखते हैं, कौन-कौन देखता है, कहाँ से देखता है। आप मुझे कमेंट करिए, वाचिंग टाइम रखिए वीडियो का। और आज देखिए हम दिन भर क्या करते हैं, हमारे साथ आप ब्लॉग में बने रहिएगा। थोड़ी बहुत तो शरारतें जो करेंगे वो दिखाएंगे ज़रूरी। खाना बनाना क्या दिखाऊं, खाना बनाना तो आप लोग जान ही रहे हैं, खाना क्या, जो गर्ल्स एंड बॉयज़ मुझे वीडियो देखते हैं वो खाना ऑलरेडी खा पी के बैठे रहते हैं, तो उनका वीडियो क्या दिखाऊं। बट अभी तो सुबह का है कुछ, आज अगर कुछ जाएंगे कहीं बाहर तो दिखाएंगे ज़रूर आप लोगों को। कोशिश करती हूँ घर से बाहर निकलने की, क्योंकि ठंड बहुत है और ठंड में यूँ स्कूटी चलाना तो बहुत कठिन सा काम लगता है, क्योंकि बहुत ठंड लगती रहती है। ये देखिए, लेकिन मौसम बहुत अच्छा लगता है मुझे, ठंडी का मौसम। ठंडी के मौसम में खाने का भी कोई प्रॉब्लम नहीं रहती है और सोने की भी प्रॉब्लम नहीं रहती है। जिसको बनाना है वो बनाएगा, बनाती मैं भी हूँ, ऐसा नहीं है आप नालायक मत मुझे समझिए कि बना बनाती नहीं हूँ, बट मैं भी बनाती हूँ, मम्मा भी बनाती हैं। और ऐसे ही अच्छा, गांव का मौसम कितना सुंदर होता है ना, कितना हरा भरा रहता है चारों तरफ, देखिए कितने अच्छे मौसम लगते हैं और हेल्दी भी है। ये हमारा घर है, ऐसे ही मेरा घर है। और किसी दिन आप अगर कमेंट करेंगे तो घर का भी होम टूर भी करा देंगे, आप मेरा वीडियो में कमेंट करेंगे तो। और मेरे घर में कौन-कौन है, मेरी मम्मी है, मेरे पापा हैं, मैं हूँ, मेरी बेटी है और दो भाई हैं जो कि बाहर रहते हैं, अभी नहीं हैं। उन एक लोग लखनऊ में रहते हैं और एक लोग इलाहाबाद में रहते हैं। और छोटा सा परिवार है। और मैं अपने मायके में रहती हूँ।
धीरे धीरे आपको सारी बातें मेरे बारे में पता चल जाएगी कि मैं क्या करती हूँ, कैसे रहती हूँ, मैं यहाँ क्यों रहती हूँ, अपने मायके में क्यों रहती हूँ। धीरे धीरे सारी चीज़ें आप मेरे ब्लॉग में बने रहेंगे तो आपको एवसली पता चल जाएगा कि हम यहाँ क्यों रहते हैं। और हमारे हस्बैंड भी हैं, हम मैरिड हैं, हमारे हस्बैंड भी हैं, वो भी हैं।